दोस्तों, पिछले वीडियो में shakti Charge+ 1150 में एक फॉल्ट से संबंधित एक आप लोगों से सवाल पूछा गया था। वो shakti Charge+ repair हो चुका है। काफी हमारे सब्सक्राइबर मित्रों ने भी उसका बिल्कुल सटीक जवाब दिया। वो जो फॉल्ट है उसका सॉल्यूशन सब तक पहुंच सके, इसके लिए ये छोटी सी वीडियो मैंने आप लोगों के लिए अपलोड की है। सबसे पहले मैं आपको चेक करवा देता हूं कि ये आपका इन्वर्टर यहाँ पे रिपेयर हो चुका है। बैकअप मोड पे अभी ये है। लोड भी कनेक्ट करके देख लेते हैं। मैं आप लोगों को पैनल पे शो करता हूं ताकि इजीली हमारे को वो समझ में आए। बैकअप मोड पे ये नो लोड है, ये आउटपुट है। मेंस को कनेक्ट करता हूं। पहले मेंस मोड पे वो 3-4 सेकंड में आउटपुट बंद कर देता था, चार्जिंग नहीं लेता था। मेंस आ गई है, चार्जिंग यहाँ पे पूरी प्रॉपर 12-13 एम्पियर यहाँ पे आ गई है। आउटपुट वोल्टेज भी प्रॉपर है। साथ में इसकी जो दो रिले हैं जो कि अलग-अलग टेपिंग को कनेक्ट या डिस्कनेक्ट करती हैं, वो भी यहाँ पे प्रॉपर काम करती हैं। जैसे ही मैं टेपिंग चेंज करूंगा यहाँ पे चार्जिंग करंट जीरो होके फिर से स्टार्ट होगा। देखिए, एक टेपिंग और ये दूसरी टेपिंग, आपको आवाज भी आई होगी रिले के ऑपरेट होने की। ये दोनों टेपिंग यहाँ पे ठीक हैं, लोड भी सही चल रहा है। प्रॉब्लम क्या थी दोस्तों कि इसकी जो माइक्रो कंट्रोलर है वो खराब थी। हुआ क्या एग्जैक्टली कि इसकी यूएलएन 2003 खराब हुई। यूएलएन 2003 तो हमने चेंज कर दी, लेकिन माइक्रो कंट्रोलर की उसने एक पिन को भी खराब कर दिया। कौन सी पिन को? जो पिन आपकी यूएलएन 2003 के थ्रू इस रिले को ऑपरेट करती है, जो रिले आपकी हाई की टेपिंग को कनेक्ट या डिस्कनेक्ट करती है, वो वहां पे आपकी रिले ऑपरेट नहीं हो पाई, हाई पे वो कनेक्ट रही, जिसकी वजह से आपका ये इस तरह की प्रॉब्लम आई। यानी कि अगर इन दोनों रिले के साथ में अगर यूएलएन 2003 अगर खराब होती है तो आपको माइक्रो कंट्रोलर पे डाउट करने का बनता है, क्योंकि माइक्रो कंट्रोलर भी खराब हो सकती है। कई बार यूएलएन 2003 कुछ इस तरीके से शॉर्ट होती है कि वो माइक्रो कंट्रोलर की पिनों को भी इस तरीके से सिंक करने के लिए वो आपका शॉर्ट कर देती है, जिससे आपका वो वहां पे लो रह जाती है परमानेंट।
तो ये हमारा प्रॉब्लम यहाँ पे सोल्व हो गया है। आप लोगों तक शेयर करने का मकसद इतना ही था कि आप लोगों के पास कुछ इस तरह की प्रॉब्लम आए तो माइक्रो कंट्रोलर पे डाउट करके आप उसको चेक कर सकते हैं और इसकी पिनों को भी चेक कर सकते हैं कि जो पिनें आपकी माइक्रो कंट्रोलर से आपकी यूएलएन 2003 तक आती हैं, यूएलएन 2003 से लेके इन दोनों रिले को ऑपरेट करती हैं, उसको आप ट्रैक करके इस तरीके से रेक्टिफाई कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको रिपेयरिंग के बाकी वीडियोस देखने हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके रिपेयरिंग के अलग अलग अप्लायंसेज के वीडियोस को देख सकते हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि लगातार आप लोगों को नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you दोस्तों।